नमस्कार एबी नीज में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ मनप्रित कौर दो दशको से चला आरा योध्या मामला आज सुलजने वाला है सभी लोगों में काफी उत्सुक्ता का महौल है सभी लोग ये जानने चाहते हैं कि आने वाले वक्त में फैसला क्या होगा ज बहुमी आकिर किसी है यह भूमी का मसला आज सुलज जाएगा और लोगों में काफी उत्सुक्ता देखने को मिल रही है सभी लोग जानना चाहते हैं कि आखिर ये फैसला किसके पक्ष में भी हो मुखेमंतरी ने खुद यह कहा है कि फैसला कुछ भी हो हमें उसकी इज़त क चाहिए और शांती बनाए रखनी चाहिए और इसी वजह से सभी जगों पे हाई अलट कर दिया गया है 4000 से बियाधिक पुलिस करमी तैनात किये गया है और युद्धा के आनी चानी वाले हर रास्ते पे पुक्ता पुलिस्या इंतजाम किये गया है साथ साथ बिहार और जारकण भी हाई अलट पर है बिहार में सभी जगह हाई अलट कर दिया गया है जितनी बोड़ी बड़ी जगह वहां पे पुलिस बलत प्रटानू आजदू है है और यूचो के Лोगों और इतना साफ हो चुका है कि इतनी अक्टिवनिस इसलिए नज़ारी यह और कि यह मामला काफी गंभीर रूप से सामने आ रहा है शोशल मीडिया पर भी लोगों की कड़ी नजर है क्योंकि शोशल मीडिया से जरिए लोग अपडेट्स ले रहे हैं इसी वजह से सोशल मीडिया पर भी कड़ी नज़र बनाई रखी गई है कि किसी तरह का अपवात जनक विवात सामने ना हो इसी तरह अपदेट्स से आपको रूबरू कराते रहेंगे अयोध्यामामला आखेर आज सुलजने वाला I.C के अपदेट्स के साथ आपको रूबरू कराते आप शांती बनाई रखे फैसला किसी की पक्ष में हो पर वो फैसला जस्रिट का है और वो हमारे लिए हमीशा माननीय होगा इसी वज़व से सभी लोगों से यह अपील होगी कि वो शांती बनाई रखे अगर आपको यह नीज अच्छी रहे तो लाइक और सब्सक्राइब करन अजय भाद सोचिल मीडिया यूटूब फेस्बुक और ट्वीटर पर मिला 10 करूर लोगों कम व्यार अपने तीवर और नए कलेवर के साथ आ रहा है अजय भाद तो फिर देर किस बात ही तो कॉल या वाटसप करें हमारे नंबर 7488-051092 कर दो